Welcome viewers, आज हम बात करेंगे CHEST PAIN यानी छाती के दर्द के कारणों के बारे में। ऐसा बहुत बार आपके साथ हुआ होगा कि आपको छाती का दर्द हुआ हो और आप परेशान हो गए हों कि आपको कोई हार्ट प्रॉब्लम हो गई है। लेकिन दोस्तों, छाती के दर्द का केवल एक दिल ही कारण नहीं है, बल्कि इसके कई दूसरे कारण भी हैं जिनके बारे में मैं आपको आज बताऊंगा। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। व्यूअर्स, CHEST PAIN या तो दिल में किसी प्रॉब्लम के कारण हो सकता है या फिर किन्हीं दूसरे कारणों से हो सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल के कारणों से होने वाले CHEST PAIN की। सबसे पहला कारण है एंजाइना, मतलब दिल को खून पहुंचाने वाली नाली जिसे हम कोरोनरी आर्टरी कहते हैं, उसकी बीमारी हो जाना, जिसे कोरोनरी आर्टरी नैरो हो जाती है और दिल को कम खून पहुंचता है और छाती में दर्द होता है, लेकिन हार्ट की मसल्स का डैमेज नहीं हो रहा है यहां पर। दूसरा कारण है मायोकार्डियल इंफार्क्शन, मतलब हार्ट अटैक, जिसमें दिल को खून या तो कम पहुंच रहा है या पूरी तरह से ब्लॉक हो गया है, जिसके कारण दिल की मसल्स परमानेंटली डैमेज होने लग गई हैं। तीसरा कारण है माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स, मतलब जब आपके, आपका दिल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उस समय जो दिल का माइट्रल वाल्व है वह प्रोलैप्स करता है, मतलब अपनी नॉर्मल जगह से यह बाहर हो जाता है दिल के ऊपरी एट्रियम चैम्बर में। चौथा कारण है पेरिकार्डियल पेन। दिल एक डबल लेयर्ड बैग के अंदर होता है, इस बैग को पेरिकार्डियम कहते हैं। इस पेरिकार्डियम में इन्फ्लेमेशन यानी सूजन आ जाए तो छाती का दर्द हो सकता है। सूजन बैक्टीरियल, वायरल, फंगल इन्फेक्शंस से हो सकता है या फिर ऑटो इम्यून बीमारियां जैसे कि एसएलई, रूमेटॉइड आर्थराइटिस यानी गठिया आदि से हो सकता है। दूसरे कारण जो पेरिकार्डाइटिस यानी पेरिकार्डियम की सूजन करते हैं वे हैं किडनी फेलियर, एक्सीडेंट में पेरिकार्डियम को चोट लगना, पेरिकार्डियम का ट्यूमर होना या कुछ दवाइयां आदि। तो अब बात करते हैं नॉन कार्डियक पेन की, यानी ऐसा दर्द जिसका कारण दिल नहीं है। ऐसे दर्द को हम दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं। पहला पेरिफेरल पेन मतलब जो दर्द चमड़ी, हड्डी, मांस, ब्रेस्ट, रीढ़ की हड्डी की प्रॉब्लम्स या ज़्यादा चिंता या तनाव के कारण है। और दूसरा रेट्रोस्टर्नल पेन, मतलब रेट्रो मतलब पीछे, किसके? स्टर्नम के, मतलब छाती की सेंटर में जो हड्डी होती है उसके पीछे जो अंग हैं उनकी वजह से होने वाला पेन। ऐसा दर्द फूड पाइप की प्रॉब्लम्स के कारण, दिल से निकलने वाली खून की नाली जिसे हम एओर्टा कहते हैं उसके फटने या फूलने के कारण होता है। दो फेफड़ों के बीच में जो जगह होती है उसे हम मेडियास्टिनम कहते हैं। मेडियास्टिनम की सूजन को मेडियास्टिनाइटिस कहते हैं। Mediastinitis bacterial, viral, fungal infections, tumour आदि से हो सकती है। इससे भी छाती का दर्द हो सकता है। यह रेट्रोस्टर्नल जो पेन है यह बहुत ज़्यादा तनाव के कारण भी हो सकता है। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि छाती का दर्द बहुत से कारणों से होता है। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Happy Diwali to all of you in advance. जय हिंद।